हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि MCD PRT का जो नॉर्मलाइजेशन हुआ है वो एक अच्छे लेवल से नहीं हुआ। हालांकि साइंटिफिक मेथड वगैरह यूज किया गया होगा, लेकिन और अच्छे तरीके से नॉर्मलाइजेशन हो सकता था। तो नॉर्मलाइजेशन के खिलाफ हमारे कुछ साथियों ने Dsssb से क्वेश्चन किया था और Dsssb का कुछ जवाब आया है। वो सारी चीज़ें देखने के लिए आप वीडियो देखते रहिए। अभी मैं आपको सारी चीज़ें बता देता हूं। तो अभी आप अपनी स्क्रीन पे क्वेश्चन देख पा रहे होंगे और ये क्वेश्चन मैं आपको हिंदी में बता देता हूं। क्वेश्चन ये कि जो नॉर्मलाइजेशन हुआ है वो एक अच्छे लेवल से नहीं हुआ है। नॉर्मलाइजेशन आप देख पा रहे होंगे, आपने देखा भी होगा कि एक ही शिफ्ट में एक कैंडिडेट्स के नंबर बढ़ रहे हैं, एक के घट रहे हैं। तो ये सारे क्वेश्चन किए गए हैं कि ये कैसा नॉर्मलाइजेशन है, एक ही शिफ्ट में मार्क्स घट रहे हैं, एक ही शिफ्ट में मार्क्स बढ़ रहे हैं। तो ये सारी चीजें ये क्वेश्चन किए गए हैं। तो साथियों, इसके जवाब में Dsssb ने क्या कहा है वो भी आप देख सकते हैं। तो Dsssb ने जो जवाब दिया है वो भी आप अभी अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। तो साथियों, Dsssb ने कहा है कि जो नॉर्मलाइजेशन किया गया है वो डिफिकल्टी के लेवल से किया गया है, मतलब सभी को इक्वल करने के लिए नॉर्मलाइजेशन किया गया है। जैसे अगर कोई थर्टी की शिफ्ट से है तो उसको बेनिफिट ज़्यादा दिया गया होगा, जो ये कहना चाह रहे हैं। इसके बाद जो नॉर्मलाइजेशन हुआ है उसका फॉर्मूला Dsssb की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। जो नॉर्मलाइजेशन है उसका फॉर्मूला Dsssb की वेबसाइट पे पहले ही अपलोड कर दिया गया है। और इसके बाद ये कहना चाह रहे हैं कि जो ये बातें चल रही हैं बेसलेस हैं, मतलब इनका कोई आधार नहीं है, और जो नॉर्मलाइजेशन हुआ है वो हमने अच्छे तरीके से कर दिया है, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा। जैसा आप देख पा रहे होंगे, no action is required to be taken in this regard, कि इस उसमें कोई भी एक्शन लेने की जरूरत नहीं है। हमने जो नॉर्मलाइजेशन किया है वो अच्छे लेवल से किया है, हमें नहीं लगता कि कोई इसमें कमी है। तो साथियों, ये Dsssb का जवाब है। और जो कैंडिडेट्स ने क्वेश्चन किए थे वो आपने देख लिया होगा कि एक ही शिफ्ट में अगर दो कैंडिडेट्स हैं, एक के नंबर घटे हैं, एक के बढ़े हैं, तो इन्होंने जवाब दिया है कि डिफिकल्टी के लेवल से नंबर घटे और बढ़े हैं। और इसके बाद जो नॉर्मलाइजेशन हुआ है उसका फॉर्मूला हमने पहले ही साथ में दे दिया था कि किस लेवल से नॉर्मलाइजेशन हुआ है। तो साथियों ये था Dsssb का जवाब, जिसमें DSSB normalisation प्रोसेस को बदलने के बिल्कुल पक्ष में नहीं है। अभी आप देख रहे होंगे नॉर्मलाइजेशन के जो प्रोसेस हुई है इनके अकॉर्डिंग बिल्कुल सही हुई है, लेकिन जिन साथियों के साथ गलत हुआ है वो काफी सदमे में है। तो साथियों देखते हैं क्या होता है। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।